आज आज हम क्लास 4 की जो हमारा फास चैप्टर से बता था उसकी आगे स्टड़ी करेंगे कल हमने अनियूजिल प्लांट्स के बारे में पढ़ा था आज हम एनर्जी फ्लो इन लिविंग फिंग्स के बारे में पढ़ेंगे प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं यह उधान होज यह करते हैंम Music प्लांट्स को एनर्जी मिलती कहां से कहां से चाहं से निदे हैं हमारा si तो यूवी रेस से प्लांट को एनर्जी मिल रही है और कारबन डायोकसाइड ही और एनिमल से मिल रहा है और वाटर को सॉल में इसे प्लांट एब्सर्ब करते हैं इस फूड इस यूजड बाइन एनिमल्स जो खाना प्लांट ने बना कर तयार किया फ्रूट के फॉर्म में और वेजिटेवल्स की फॉर्म में उसको कौन यूज़ कर रहा है हम हूँमन बिंग्स और एनिमल्स भी इन इनर्जी टू इन इस वे दे गेट एनर्जी टू वर्क अब जो फूट और एजिटेवल्स की फॉर्म में प्लांट में जो फूट बनाया जो उस पर फसल आई वह हमने ईमन विंग्स ने गई अब हम लेटर में उसको क्या दे रहे हैं कार्बन डायोकसाइड हम इनहेल क अब हम इस प्लांट से उमन में एनिमल्स को अक्सीजन मिली और रिटन में उसको दिया कार्बन डायोकसाइड अब यह कैसे हो पा रहा है क्योंकि अब हम इनल्ड सीजन में ऑड़न आडिन में प्लांट से यूवडर कुड़न से ऑप रहा है आपको जो भी चप्ट में पढ़ाया गया है वह आपको पुरह रिवाइस करना है और आज का आपका हुम्वरत है फिलिंदा ब्लैंक्स और मेश्दा कोलम प्रेस नमबर 10 पर आपकी बुक में है फिलिंदे ब्लेंक्स में फर्स्ट आप से पूछा गया गिफ्स ग्रीन कलर टू दप्लांट ऐसा कॉंसा सब्स्टेंस है जिससे प्लांट को ग्रीन कलर मिलता है यहां को फिल करना है से किओन से कई फ्लांट फूट्ट किसको गया था हमने पढ़ा चक्थ में नाम लप स्थे है प्रिपेर फूड़ लचिग लेती है घराना से कि यहां तो आपको श्रेंड नहीं फिल करना है यहां आपको फिल करना है और अंडर साइड ओप लीफ आर्टीडी पोर्स हमने देखा था उस लीफ में छोटे-छोटे पोर्स होते छेद होते उसको क्या कहते हैं यहां पर आपको फिल करना है यह जिसके पास नहीं है तो वह जो भी कोपी आप बना रहे हैं उसमें आप प्रेशनल प्लांट कौन से होते हैं और स्टार्च के करता है यह आपको मैस्ता कॉलम करने हैं थांक यू एव नाइस जेए